Good morning everyone. तो अभी सुबह के 11 बज रही हैं और हमारा नाश्ता वगैरह सब कुछ हो चुका है। एक्चुअली आज आपके लिए एक सरप्राइज़ है बहुत बड़ा।
और आप सभी को छठ पर्व की बधाई हो, क्योंकि आज chhath puja भी है। तो अभी मैं जा रही हूँ अपनी नंद के पास। तो ये देख सकते हैं आप, अभी हम जा रहे हैं, रास्ते में ही हैं और कुछ देर में वहाँ पर पहुँच जाएंगे। तो ये देखिए, ये बीच में आप नदी भी देख सकते हैं। वैसे आप सोच रहे होंगे कि हर बार मैं यही रास्ता क्यों दिखाती हूँ, क्योंकि मैं आपको एक चीज़ बता दूँ, जब भी हम वहाँ जाते हैं तो ये रास्ता सबसे अच्छा रास्ता है और यहाँ पर ज़्यादा भीड़ भी नहीं होती है। मुझे ये व्यू भी बहुत ज़्यादा पसंद है नदी का। आप देख सकते हैं इस तरीके से जो पानी दिखता है कितना वाइट पानी है और मतलब साफ़ पानी है। तो ये रास्ता मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है क्योंकि इस रास्ते पर ज़्यादा भीड़ नहीं होती है। वैसे तो 2-3 रास्ते और भी हैं, पर हम ज़्यादातर यहीं से जाना पसंद करते हैं, बच्चों को भी ये रास्ता ज़्यादा पसंद आता है। तो बीच में आप देख सकते हैं ये छठ पर्व की तैयारी चल रही है, chhath puja की, और शाम तक यहाँ पर पूजा भी होगी और सभी चीज़ें यहाँ पर अरेंज कर रहे हैं। आप देख सकते हैं शॉपकीपर्स, यहाँ पर एक तरह से छोटा सा एक मेला भी लगता है यहाँ पर। तो आप देख सकते हैं सजावट भी हो चुकी है यहाँ पर और तैयारियाँ चल रही हैं chhath puja की। और यहाँ पर सूर्यदेव का मंदिर भी है, तो इसलिए ज़्यादातर यहीं पर ही पूजा की जाती है इनकी हर साल, आप जानते ही हैं। तो इस तरीके से यहाँ पर सजावट हो रही है। तो बस अभी मैं पहुँच चुकी हूँ अपनी दी के पास। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो छोटा सा baby जिसने हाथ में लिया हुआ है, ये मेरी जो नंद है यानी कि दी है, उनकी बहू है ये, और इसके हाथ में ही अर्पिता है। आप देख सकते हैं इसकी गोदी में अर्पिता को लिया हुआ है उसने, इसी को बेटी हुई है। इसका नाम पिंकी है, इनकी बहू का नाम, यानी कि इनकी डॉटर इन लॉ जो है। और पीछे वो जो ब्लू शर्ट में, लाइट ब्लू कलर की शर्ट में आप देख रहे हैं गेट के बाहर, तो वो अमन है जिसकी बेटी है ये। और इस तरीके से आप देख सकते हैं सजावट हुई है सारे घर में, बहुत ही अच्छे तरीके से इन्होंने welcome किया है अपनी पोती का। तो आप देख सकते हैं। तो अभी सब बाहर थे, बस फटाफट से मैंने <laughs> सोचा कि ना मैं शूट कर लूँ सभी अंदर से चीज़ें। तो अभी सब बाहर थे। और ये मिष्टी ने अर्पिता को गोद में लिया हुआ है, उसने बोला कि मम्मी मुझे गोद में लेना है इसे। उसे सच में बहुत ज़्यादा क्रेज़ है छोटे बेबीज़ का, उसे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। ये देखिए कितनी खुश नज़र आ रही है अर्पिता इसकी गोदी में, एकदम शांत
ये गलत बात है भाई।
मेरी गोदी में चुप थी।
अच्छे से आराम से लेटी हुई है इसकी गोदी में। और यहाँ पर ये राज है, राज की गोदी में आती है, एक्चुअली वो रोने लगी थी
चलो अच्छा ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है।
दे
है पिंकी, तो अंदर ये आ चुकी थी, तो अंदर रेस्ट कर रही थी। और अंदर अंधेरा इसलिए दिख रहा है आपको क्योंकि ज़्यादा लाइट ऑन नहीं कर सकते, नहीं तो <laughs> थोड़ा बेटी के आंखों पे असर पड़ता है, तो इसलिए। और ये पहली बार इसका स्नान हो रहा है हॉस्पिटल से, जब ये आई थी तब से अब ये आज मतलब पहली बार नहा रही है। तो एक हफ्ते बाद ये वापस आए हैं एक्चुअली घर अभी अपने। तो ये पहली बार को मतलब दाई जो होती है पहली बार स्नान करा रही है अर्पिता को, नहला रही है उनको। तो ये देखिए आराम से लेटी हुई है वो, नहा धोकर अच्छे से फ्रेश होकर सोई हुई है आराम से, क्योंकि वैसे भी नहाने के बाद छोटे बेबीज़ जो होते हैं बहुत अच्छी नींद सोते हैं। और ये राज खिला रही हैं इसको अपनी गोद में। इसको एक्चुअली हम सभी उठाने की कोशिश कर रहे थे लेकिन ये उठ नहीं रही थी, तो बहुत ही गहरी नींद में सोई हुई थी। और यहाँ पर ये मैंने इसे गोद में लिया हुआ है, बिल्कुल आराम से ये सोई हुई थी। और मैं सोच रही थी कि ये उठे उठे, मैं इसे जगाने की कोशिश कर रही थी और राज भी यहाँ पर छेड़खानी कर रहे थे। तो ये देखिए सभी ने बहुत कोशिश करी इसे उठाने की, लेकिन ये तो मस्त होकर बस सोई हुई थी। और जो भी मैं इसके लिए गिफ्ट्स लेकर आई थी वो भी मैंने इसे दे दिए थे अपनी दी को। तो अभी तो खैर बहुत छोटी है, आप देखिए कभी स्माइल कर रही है कभी रो रही है। कितने अच्छे लगते हैं ना यार छोटे छोटे बेबीज़, कितने सॉफ्ट और क्यूट होते हैं और कितनी सॉफ्ट स्किन होती है उनकी। तो ये देखिए ये मैंने गिफ्ट इसके लिए लेकर आई थी। गुदगुदी बहुत होती है इसको, मेरी दी ने बताया कि इसे गुदगुदी बहुत होती है। तो ये देखिए राज इसे गुदगुदी कर रहे थे। और यहाँ पर ये जो पर्सन आप देख रहे हैं ये कुछ फेंक रहे थे, मतलब कुछ डाल रहे थे नदी में। तो मन तो बहुत था इनको मैं टोक दूँ कि इस तरीके से गंदगी नहीं फैलानी चाहिए, क्योंकि ये इतना साफ़ पानी होता है और इसमें हम जो धूप वगैरह का सामान होता है, मंदिर की जो भी पूजा का सामान होता है, काफ़ी लोग आपने देखा होगा कि इस तरह से नदी में बहा देते हैं, तो ये अच्छी बात नहीं है फ्रेंड्स। आपको इस तरह से इसमें नदी में मतलब नहीं फैलाना चाहिए गंद, और मतलब मुझे पसंद नहीं है, मैं नहीं कभी डालती हूँ इसमें। तो ये देखिए अभी मैं जा रही हूँ वापस, तो बहुत देर हो चुकी थी। और ये देखिए छठ पर्व की तैयारी चल रही है, तो मैं जल्दी वहाँ से वापस आ गई थी, शाम के 4 बज गई थी आते आते। तो ये देखिए अभी हम वापस जा रहे हैं और बीच में काफ़ी रौनक भी थी, chhath puja की तैयारी की काफ़ी अच्छी लग रही थी यहाँ पर रौनक, जिस तरीके से तैयारी की जा रही थी।
सो हे गाइस, मैं आपसे काफ़ी देर बाद मिल रही हूँ और मैं अपनी नंद के पास से आ चुकी हूँ, यानी कि दी के पास से आ चुकी हूँ। तो आपके मन में एक सवाल उठ रहा होगा कि मैं दादी कैसे बनी हूँ। तो मैं आपको बता दूँ कि जो मेरी नंद है, यानी कि राज की जो बड़ी सिस्टर है, उनके पास 2 बेटे हैं और उनके पास कोई भी बेटी नहीं थी। तो उनका जो बड़ा बेटा है वो अभी बाहर जॉब करता है, तो उसी की शादी हो चुकी थी और 2 साल हो चुके हैं उसकी मैरिज को, यानी कि उसका नाम अमन है। और मैं आपको बता दूँ उसका नाम अमन है। अमन को ही बेटी हुई है और उसका नाम उन्होंने रखा है अर्पिता।
तो बहुत ही प्यारा नाम है अर्पिता। एक्चुअली अमन ने बोला है मामी जी मैंने पहले ही उसका नाम सोच रखा था, तो अर्पिता मुझे बहुत अच्छा लगा, नाम भी बहुत अच्छा और क्यूट भी बहुत है। तो जैसा कि अभी आपने देखा ही है पिक्स में। और एक चीज़ और बताना चाहती हूँ, अपने मन की जो बात आपसे शेयर करना चाहती हूँ, फीलिंग्स कैसी लगती हैं जब आप, फीलिंग्स कैसी होती हैं जब आप न्यू बॉर्न baby को अपने हाथों में लेते हो, गोद में लेते हो। तो जब मैंने अर्पिता को लिया था, फर्स्ट टाइम गोद में लिया, तो मुझे अरमान और मिष्टी का वो बचपन याद आ गया जब मैंने उनको बचपन में <laughs> मतलब पहली बार जब गोद में लिया तो वो फीलिंग्स कैसी होती हैं, बहुत अच्छा लगता है। और एक तरह से लगता है ना जब हम अपने बच्चों का बचपन याद करते हैं कि जैसे एक सब कुछ वो पल आंखों के सामने तैरने लगते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है। और <clears throat> sorry मेरा गला खराब है, अभी तक भी ठीक नहीं हुआ है, पता नहीं क्यों ठीक नहीं हो रहा है, तो सॉरी। और मुझे बहुत अच्छा लगा जब मैंने उसको गोद में लिया, तो एक तरह से ऐसा लगा कि जैसे अपने बच्चों का जब बचपन याद करती है एक माँ, तो वो सब चीज़ें आंखों के सामने वो पल दोबारा आने लगते हैं। और दादी बनने की फीलिंग भी बहुत अच्छी होती है। वैसे मैं आपको बताऊँ, मैं फर्स्ट टाइम ही दादी बनी हूँ, तो दादी बनने की फीलिंग भी बहुत अच्छी होती है, बस आपसे शेयर करना चाहती थी। और एक चीज़ और बता दूँ गाइस, जब अर्पिता आई थी, यानी कि फर्स्ट टाइम जब वो हॉस्पिटल से घर आई, तो उन्होंने बहुत ही अच्छे तरीके से उसका welcome किया, आप देख ही सकते हैं। और बहुत ही बहुत ही अच्छा लग रहा था जब उन्होंने उनका welcome किया। कि आज भी समाज की नहीं तो काफ़ी लोगों की सोच ऐसी होती है कि नहीं लड़की नहीं होनी चाहिए, Betiyan नहीं होनी चाहिए, लेकिन मेरा ऐसा मानना है कि Betiyan होनी चाहिए। और मेरी नंद को भी बेटी का बहुत चाव था, जैसे कि उनके पास बेटी नहीं थी तो वो भी बहुत ज़्यादा हैप्पी है, बहुत ज़्यादा खुश हैं कि उनके पास लक्ष्मी का रूप बनकर आई है। बाकी Betiyan लक्ष्मी का रूप ही होती हैं ऑफकोर्स, और मेरी भी एक बेटी है तो उस फीलिंग को मैं भी समझ सकती हूँ। तो बहुत ही अच्छी फीलिंग होती है गाइस। बेटियों को कभी भी गर्भ में मारना नहीं चाहिए और हमेशा उनकी रिस्पेक्ट करनी चाहिए, हमेशा उनको भी जन्म लेने का अधिकार है, क्योंकि जिस चीज़ को भगवान ने दिया है उस चीज़ को छीनने वाले हम कौन होते हैं। हमें तो बल्कि खुश होना चाहिए कि भगवान ने हमें चुना है एज अ पेरेंट्स इस बच्चे के माँ बाप बनने के लिए। तो जब कितनी अच्छी फीलिंग होती है ना जब भगवान आपको चूज करते हैं किसी बच्चे के पेरेंट्स बनने के लिए, तो ये एक चीज़ ऐसी होती है कि हाँ भगवान भी आपके ऊपर भरोसा करते हैं कि आप उस बच्चे की अपने से भी ज़्यादा केयर करेंगे। तो बस यही सब चीज़ें आपसे शेयर करनी थी। तो उम्मीद करती हूँ आपको मेरा आज का vlog पसंद आया हो। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर करना ना भूलिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको मेरा आज का vlog कैसा लगा। और आप मुझे फॉलो कर सकते हैं Facebook और Instagram पे। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, love you all.